गुड इवनिंग एवरीवन, मैं Dr. Swati Sharma English Sutraa में आप सभी का स्वागत करती हूँ। और आज TourDeForceSeries की डे थ्री है और मैं अभी इससे पहले दो क्लासेस हो चुकी हैं जिसमें मैंने राइटर और ग्रामर के क्वेश्चंस मैंने लिए हैं। तो जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था, ये सीरीज़ है आपकी तैयारी करवाने के लिए। हो सकता है आप लोगों का एग्ज़ाम जो है वो फरवरी में हो जाए, तो उसके लिए तैयारी आप लोग कर ही रहे होंगे। और बाकी और एग्ज़ाम्स भी जो टीचिंग के हैं उनके लिए भी है ही। तो उसमें आप लोगों के जो भी राइटर्स हैं, हम उसको सारे राइटर्स के एक एक करके सारे राइटर्स के क्वेश्चंस और इसके साथ ही ग्रामर के क्वेश्चंस भी ले रहे हैं, और जिसमें मैं अपना एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी आप लोगों को साथ में देती रहती हूँ। तो आज का डे थ्री का जो कोटेशन है वो ये है, the strongest factor for success is self esteem. Believing you can do it, believing you deserve it, believing you will get it. बहुत अच्छी कोटेशन है। uh, मैं भी पहली बार ही पढ़ रही हूँ, मतलब आप ही के साथ। The strongest, भाई सबसे बड़ी बात यह है, अगर सक्सेस चाहिए तो सेल्फ एस्टीम यानी कि भाई आत्मसम्मान होना बहुत ज़रूरी है। खुद पर विश्वास होना कि हम कर सकते हैं, हम डिज़र्व कर सकते हैं, तो ही आप उसे प्राप्त करेंगे। सबसे पहले दूसरों का सम्मान करने से पहले खुद का सम्मान करना जरूरी है। और इसी के साथ let's start. और ये रहा हमारा एड, यूपी टीजीटी के बैच का वीडियो बैच है, जिसमें यूपी टीजीटी और पीजीटी, ये लिखा हुआ टीजीटी है मगर हमारे पास दोनों बैचेस है, यूपी टीजीटी का भी है, पीजीटी का भी है, जो वीडियो बैचेस है जिसमें सारे राइटर्स और ग्रामर और लिटरेरी टर्म्स सब कुछ है। इसके साथ ही आप लोगों को इसका स्टडी मटीरियल बुक फॉर्म में आपको इसके साथ मिलता है, जो कि फीस में इंक्लूडेड है। और इसके अलावा डी ट्रिपल एस बी का भी वीडियो बैच है। अगर आप ऐप को डाउनलोड करेंगे English Sutra प्ले स्टोर से तो आपको ये सारी जानकारी उस पर मिल जाएगी। और इसके अलावा आप seven eight nine five nine three seven double three eight पर कॉल करके भी जानकारी ले सकते हैं। इसी के साथ टिंग टोंग और ऐड हुआ ख़त्म। और अब लग चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, the name of Macbeth's wife in the Shakespearean play is. देखिए शेक्सपियर के प्ले में मकबेथ में लेडी मकबेथ ही उन्हें थ्रू आउट कहा गया है, उनका नाम कहीं दिया ही नहीं गया। लेकिन ये एक हिस्टोरिकल प्ले है। शेक्सपियर ने इस प्ले को लिखा था जेम्स फर्स्ट को खुश करने के लिए। आपको भी पता होगा जेम्स फर्स्ट को खुश करने के लिए क्यों लिखा गया था कि भाई ऐसा है कि जेम्स फर्स्ट का इसमें उन्होंने गन पाउडर प्लॉट का वर्णन किया है। गन पाउडर प्लॉट की when James first जो है वो गद्दी पर आए थे तो एक उम्मीद हुई थी कि जब ये आएंगे तो ये जो कैथलिक्स हैं उनको सपोर्ट करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो जेम्स फर्स्ट को मारने की साजिश रची गई और वो साजिश नाकामयाब हुई क्योंकि ये चीज़ जेम्स फर्स्ट को पता चल गई थी और जो है उनको जो है जो जितने भी रॉबर्ट केट्सपाई के द्वारा ये साजिश की गई थी और जो है गाय फॉक्स पकड़ा गया था और जेम्स फर्स्ट ने सारी चीज़ जो है उगलवा ली थी। फिफ्थ नवंबर को वो दिन रखा गया था जिस दिन जो है मारा जाना था, लेकिन उस वो दिन घोषित किया गया कि आज से ये गाय फॉक्स डे के नाम से मनाया जाएगा, जिससे कि लोगों को पता चल सके कि राजा को कोई नहीं हरा सकता। तो ये गन पाउडर प्लॉट का वर्णन जो है वो शेक्सपियर ने इसमें इसलिए किया था अपना नाम क्लियर करने के लिए कि I am not one of the conspirators, क्योंकि ये शेक्सपियर का नाम मतलब शेक्सपियर के कहीं दूर डिस्टेंट रिश्तेदारों को में कहीं ये नाम जो है उनका भी था कि आ, उनके परिवार के कुछ लोग इन्वॉल्व थे। तो गन पाउडर प्लॉट है। तो एक ये, ये इसमें था कि बैंकों के सन्स जो हैं वो राज करेंगे, तो इसको वन ऑफ the जो है मतलब एक जो है एक ख़ानदान में जो है उनको माना गया है कि भैया वन ऑफ the प्रोजनीज जो है माना गया है जेम्स फर्स्ट को। तो एक तो ये इन्होंने इसलिए लिखा था। इसके अलावा ये प्ले जो है <clears throat> Duncan एक हिस्टोरिकल फिगर के रूप में जो है लिया गया था कि मतलब इसमें हिस्ट्री प्ले के भी कुछ अंश हैं। तो रियल जो जो मकबेथ ओरिजिनल प्ले है उसमें तो कहीं भी लेडी मकबेथ का नाम नहीं दिया गया है, तो नन ऑफ the above है। लेकिन जो हिस्टोरिकल फिगर है उसमें लेडी मकबेथ का नाम जो है वो बताया गया है। That is ये नाम जो है वो बताया गया, ग्रुओश जो है वो बताया गया है जो हिस्टोरिकल फिगर है उसमें। तो वैसे तो ये नन ऑफ the above है, इनमें से कोई भी लेडी मकबेथ का नाम नहीं है। ग्रुओश जो है वो हिस्टोरिकल फिगर में बताया गया है। Now the next question is the rest is silence, these are the last words of, ये जो आखिरी शब्द है हैमलेट के। जब हैमलेट को घा घाव लग जाता है लेआर्टीज की जो फेंसिंग मैच में उसकी सोर्ड से घाव लग जाता है, तो वो कहता है अपने फ्रेंड से होरेशियो से कि the rest is silence, कि नाउ हर चीज़ का जवाब अब मृत्यु दे रही है, the rest is silence, अब सब तरफ सिर्फ शांति ही शांति है। तो ये लाइन है हैमलेट की। हैमलेट जो कि शेक्सपियर का सबसे बड़ा प्ले है। हैमलेट जो कि क्रिटिक्स के द्वारा जिस प्ले में ये भी कहा जाता है कि Hamlet was against the marriage of his mother because he was suffering from Oedipus complex, कि ये नए ज़माने के क्रिटिक्स ने इस चीज़ को कहा है कि Hamlet has one of the themes of Oedipus complex, कि हैमलेट में इडिपस कॉम्प्लेक्स की थीम थी। Oedipus complex means when a boy is uh, sexually attracted towards his mother, that is known as Oedipus complex, and Hamlet uh, had that tendency. ये लेटर क्रिटिक्स ने कहा है, maybe that was not even thought by Shakespeare, लेकिन ये लेटर क्रिटिक्स ने कहा है कि हैमलेट में ये भी एक थीम हो सकती है कि हैमलेट में एडिपस कॉम्प्लेक्स था। और हैमलेट को आर्टिस्टिक फेलियर कहा गया है टी एस इलियट के द्वारा। उनके हिसाब से this play doesn't have objective correlative, तो ये आर्टिस्टिक फेलियर है हैमलेट। और ये शेक्सपियर की सबसे लंबा प्ले है 4042 लाइंस के साथ। To which character in Shakespeare Hamlet does the following description apply? The tedious wiseacre who meddles his way to his doom. ये लाइन जो है हैमलेट बोलते हैं, ये लाइन कही गई है पोलोनियस के द्वारा। वैसे पोलोनस के, पोलोनियस के लिए जो आ, एक फूल के फूल की तरह उन्होंने वो उसे समझते हैं। हैमलेट जो है वो पोलोनियस को एक फूल जो है वो समझता है, और जो है ये जो लाइन कही गई है ये पोलोनियस के द्वारा। हालांकि he was a true Renaissance man, मगर हैमलेट के हिसाब से he was a foolish, he was a fool. In which play of Shakespeare do the characters Voltimand and Cornelius appear? ये दोनों जो कैरेक्टर्स हैं ये हैमलेट में हैं, ये एम्बेसडर्स हैं जो किंग क्लॉडियस के द्वारा भेजे जाते हैं आ, ये नॉर्वे के राजा के पास, ओल्ड किंग के पास, कि अपने नेफ्यू को समझाओ फोर्टिनब्रास को कि वो डेनमार्क पर अटैक ना करे। तो ये वोल्टेमैन एंड कॉर्नेलियस दो एम्बेसडर्स हैं जो किंग क्लॉडियस के द्वारा भेजे जाते हैं। तो किंग क्लॉडियस किस में है? हैमलेट प्ले में है। What can be the best explanation for the character of John Falstaff? John Falstaff के कैरेक्टर के बारे में मैंने आपको बताया था, ये Henry Fourth part one, part two and Merry Wives of Windsor में ये कैरेक्टर आए हैं। ही मतलब बहुत ही one of the most comic characters जो हैं ये माने जाते हैं शेक्सपियर के। इवन क्वीन एलिजाबेथ ने जब शेक्सपियर से कहा था I want to see Falstaff in love, that's why Shakespeare Shakespeare showed Falstaff in love in Merry Wives of Windsor and that too in a caricature form. तो ये कहे जाते हैं ही इज़ अ कैरिकेचर, यानी कि एक जब किसी चीज़ को बढ़ा चढ़ा के, एक ऐसा कैरेक्टर जिसकी खूबियों या खामियों को बढ़ा चढ़ा कर प्रस्तुत किया जाता है जिससे वो फनी कैरेक्टर हो जाता है, तो ये एक कैरिकेचर है। He is a caricature. Who is the heroine in Shakespeare's The Tempest? Tempest जो कि शेक्सपियर का स्वान सॉन्ग है, मोस्ट ऑटोबायोग्राफिकल प्ले है। ना केवल ये प्ले जो है ऑटोबायोग्राफिकल है और स्वान सॉन्ग है, इसके अलावा ये एक और थीम बताता है कॉलोनियलिज्म की। कॉलोनियलिज्म की थीम है, कॉलोनियलिज्म मीन्स व्हेन जब uh, जो जो पावरफुल कंट्रीज़ हैं वो अदर कंट्रीज़ में जाके they make their colonies and they make the inhabitants of those particular countries their slaves, that is known as colonialism. और इस प्ले में भी ऐसा ही दिखाया गया कि एक एन्चेंटेड आइलैंड है और उसमें प्रॉस्पेरो जाते हैं, बारह साल तक रहते हैं और वहाँ का जो ओरिजिनल जो एब्राजनी है वहाँ का, उसको कैलिबान, उसको अपना ही गुलाम जो है वो बना लेते हैं, चाहे उसे कारण कुछ भी दिए हुए हो। तो ये जो टेम्पेस्ट जो प्ले है इसमें मिरांडा जब तीन साल की होती है तो उसके फादर जो हैं वो इस एन्चेंटेड आइलैंड पर आते हैं और ये आ, उसके बाद बारह साल बाद कहानी जो है वो पंद्रह साल की जब मिरांडा हो जाती है तब उसके में दिखाई गई। ये एकमात्र ऐसा प्ले है जिसमें शेक्सपियर ने unity of time, action and place को फॉलो किया है। तो एकमात्र मतलब ये एक प्ले है जिसमें शेक्सपियर ने unity of time, action and place को फॉलो किया। तो इसमें जो हीरोइन है उसका नाम है मिरांडा, और जो मिरांडा जो है इसको इस इसका ईव ऑफ इंचेंटेड आइलैंड कहकर संबोधित किया है ड्राइडन ने। मैं एक क्वेश्चन के साथ आपको चार चार पांच पांच पॉइंट्स जो है वो बताती हूँ। Which play of Shakespeare is regarded as the tragedy of overlapping ambition? Overlapping. Overlapping ambition का मतलब एक के ऊपर एक कोई चीज हावी होते चले जाना। तो शेक्सपियर का जो प्ले है मकबेथ, वो ट्रेजेडी ऑफ ओवरलैपिंग एम्बिशन कहलाता है। एक तरफ तो मकबेथ को जब इतने सारे ऑनर्स मिलते हैं डंकन के द्वारा, तो he did not want to kill Duncan, मगर एक तरफ उसका जो एम्बिशन है वो ये कहता है uh, मैं जो है जब राजा बन सकता हूँ स्कॉटलैंड का तो वाई शुडंट आई, क्यों नहीं मैं बनूं। तो इसीलिए जो है ये मतलब उसकी इंटेंशन पर उसका एम्बिशन हावी हो जाता है। तो ये मकबेथ एक ऐसा प्ले है ओवरलैपिंग एम्बिशन का।
In which country is the story of Othello set? ये ऑथलो जो स्टोरी है ये वेनिस में है। एक्ट वन में ही वेनिस में ये स्टोरी, अ, जो है वो दिखाई गई है। ऑथलो मूर है, he doesn't belong to Venice, वो वेनिस को बिलोंग नहीं करता है। और Desdemona is the heroine of this, uh, play Othello. और इसमें सेक्सुअल जेलसी, अ, ऑथलो का ट्रेजिक फ्लॉ है। From which play of Shakespeare is the following line tale taken? Life is a tale told by an idiot, full of sound and fury, signifying nothing. तो ये लाइंस मकबेथ में से ली गई है। मकबेथ इसमें फ्यूटिलिटी ऑफ लाइफ को बता रहा है, क्योंकि, अ, अ, जब उसके, अ, वाइफ की डेथ का खबर उसको मिलती है तो वही was just bewildered and he says कि ज़िंदगी में कुछ नहीं है, full of, uh, sound and fury and signifying nothing. ये full of sound and fury, sound and fury जो ये टाइटल है ये फॉकनर के एक नॉवल का भी है और फॉकनर ने इस नॉवल का टाइटल मकबेथ की इस uh, स्पीच से ही लिया है। It is said that Shakespeare based his Julius Caesar on certain incidents of his era. Which of these is it said to be? अब आपको अगर जूलियस सीजर के बारे में पता हो तो जूलियस सीजर में जूलियस सीजर के जो अपने ही लोग थे वो उनके अगेंस्ट रिबेलियन करते हैं और सीजर को मार दिया जाता है। जब सीजर मरने से पहले सीजर के लास्ट वर्ड्स होता है to Brute, you too Brutus, क्योंकि वो ही रियली बिलीव्ड ऑन ब्रूटस और, uh, जो Brutus was one of the मतलब Brutus was not one of the conspirators but, uh, uh, जो असाइलेंट्स थे उनमें व-, जो है ब्रूटस भी एक थे। अब ये किस चीज़ से प्रभावित है इसमें मैं आपको बताती हूँ कि एक ड्यूक ऑफ एसेक्स थे, he was, uh, one of the favourite persons, uh, of Elizabeth, Queen Elizabeth के one of the favourite persons में से एक थे ड्यूक ऑफ एसेक्स। लेकिन जब ड्यूक ऑफ एसेक्स जो है, जब उन सिसिल की बहुत ज़्यादा, अ, एलिजाबेथ के, मतलब एलिजाबेथ ने इनको ड्यूक ऑफ एसेक्स को बहुत सारे अधिकार दे रखे थे, अ, और इनके, इनको दरबार में एक बहुत अच्छा स्थान दिया हुआ था, प्रिवी काउंसिल के भी मेंबर ये बन गए थे। लेकिन जब सिसिल का जो, अ, वर्चस्व है वो ज़्यादा बढ़ने लगा एलिजाबेथ के दरबार में, और जब एलिजाबेथ चूँकि, अ, वो बूढ़ी हो रही थी, उनका कोई बच्चा नहीं था और हस्बैंड भी नहीं था, तो जब उनका ये था कि she had declared कि उनकी डेथ के बाद, अ, James sixth of Scotland will be the king of England, तो ये चीज़ उनको पसंद नहीं थी and he did a rebellion against Queen Elizabeth, but that rebellion was crushed. तो इसी rebellion of the Duke of Essex से प्रभावित होकर जूलियस सीजर का प्ले जो है वो लिखा गया था, जस्ट टू शो कि अगर कोई इस तरीके की रिबेलियन होती है तो The king और queen can crush that rebellion. तो ये था जूलियस सीजर। और जूलियस सीजर के बारे में एक और चीज़ ये भी है कि ग्लोब थिएटर में पहला प्ले जूलियस सीजर ही हुआ था। The early plays of Shakespeare were written between, the early plays of Shakespeare were written between, यही डेट है इसमें 1590 से 95, जिसमें उन्होंने हिस्ट्री प्लेज लिखे थे। तो 1590-95 शेक्सपियर ने पहले हिस्ट्री प्लेज लिखे थे, तो 90 से 95 के बीच में। Which of Shakespeare's uh, tragedy is called the tragedy of reflection? सोच। ट्रेजेडी ऑफ रिफ्लेक्शन में जो सबसे पहले नाम आता है वो हैमलेट है। हैमलेट एक ऐसा हीरो है जो बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्टिव है, यानी कि बहुत ज़्यादा किसी चीज़ पे सोचता है, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। If you think too much over something you will not be able to do anything, and that is the same case with Hamlet. कि हैमलेट जो है सोचता बहुत था, to be या not to be, that is the question. कि हैमलेट सोचता बहुत था, सेंसिटिव बहुत था। जब क्लॉडियस को मारने की उसने सोची, जब जो है माउस ट्रैप जो है उसने प्ले जब करवाया, और he knew it after the after the reaction of Claudius, he came to know that he was the one who killed King Hamlet. Still when Claudius was in prayer mode, he did not kill him. कि उसको ये लगा कि अभी तो ये प्रेयर कर रहा है, अगर मैं इसको अभी मार दूंगा तो ये तो स्वर्ग में चले जाएगा और जो मेरे फादर की आत्मा है वो भटकती रहेगी। तो वो इतना रिफ्लेक्टिव है, अगर किसी काम को पढ़ने करने से पहले आप सौ बार सोचेंगे तो will you will not be able to take decision. आप खुद सोच के देखिए, हम कोई निर्णय एकदम कितना ही सोच लें, आखिर में जो होगा सो देखा जाएगा। वो चीज़ हैमलेट के अंदर नहीं थी। That's why it is called the tragedy of reflection. The hero ponders too much over something and that's why he was unable to take any decision at that particular moment. Hamlet. In which play of Shakespeare do we find these lines? There needs no ghost, my lord, come from the grave to tell in this. ये लाइन हमें मिलती है जब हैमलेट में हैमलेट के फादर का घोस्ट आकर ये बताता है कि he was killed by Claudius, कि क्लॉडियस ने कान में जहर जो है वो उड़ेल दिया था जिसकी वजह से उनकी मृत्यु हुई। फिर भी हैमलेट जो है वो इस बात पे यकीन नहीं कर पा रहा। तो ये लाइन है कि किसी घोस्ट को आने की जरूरत नहीं है ये बताने के लिए कि क्या हुआ था। That is Hamlet.
Hamlet was written by Shakespeare. The Hamlet was written by. The Hamlet लिखा गया है फॉकनर के द्वारा, अमेरिकन राइटर फॉकनर के द्वारा। Which is not Shakespeare's drama? Edward the Second Shakespeare का प्ले नहीं है, ये शेक्सपियर के university, one of the university wits Marlowe के द्वारा लिखा हुआ है Edward the Second. Who has spoken the following words in Shakespeare's Macbeth? The sleeping and the dead are but as pictures. It is the eye of childhood that fears a painted devil. ये लाइंस लेडी मकबेथ की है। जब वो कहती है कि, जब, अ, हैमलेट कहता है कि मैं, अ, चाकू जो है वो वहीं भूल आया हूँ, तो वो कहती है जाओ लेकर आओ, तो वो कहता है नहीं मुझे डर लगता है, तो कहता है कि सोया हुआ और मरा हुआ एक से ही होते हैं, उनसे डरने की ज़रूरत नहीं है, ये तो बचपन ही होता है जिसमें इंसान इन सब चीज़ों से डरता है। तो ये लाइंस लेडी मकबेथ की हैं। ये पीजीटी 2005 का आया हुआ क्वेश्चन है, ये एफ हुआ था क्योंकि इसमें first which, second which, third which दे रखा है, नन ऑफ द अबव। इसका आंसर है नन ऑफ द अबव क्योंकि ये लाइंस लेडी मकबेथ की हैं। One of the characters of Shakespeare has been called the fourth witch. जो हम मकबेथ को उस, अ, इंस्टिगेट करने वाली, मकबेथ को उस, अ, जब धकेलने वाली कि नहीं मारो डंकन को, कौन थी? That was Lady Macbeth. She was, uh, too cruel and बहुत, मतलब वो एक ऐसी लेडी थी, जब वो इसकी एक सॉलिलकी भी है जिसमें वो कहती है कि विचेस से कहती है कि अनसेक्स मी, और जो है उसमें वो उसकी सॉलिलकी में उसमें बताया गया है कि, अ, उस अप, जब हैमलेट को इंस्टिगेट करती है तो कहती है कि अगर, अ, मैंने कोई रेजोल्यूशन लिया हो तो I would dash the baby that I have just nursed. तो उसके कैरेक्टर की ब्रूटलिटी, क्रूएल्टी को दिखाया गया है। तो she is called the fourth witch. मेरे हिसाब से तो विचेस ने इतना, इतनी क्रूअल नहीं थी जितनी लेडी मकबेथ का कैरेक्टर जो है वो दिखाया गया है। That is Lady Macbeth. The rare action is in virtue than in vengeance. This line occurs in Shakespeare. ये लाइन टेम्पेस्ट की लाइन है। टेम्पेस्ट में प्रॉस्पेरो को उन्होंने सारा जो प्लॉटिंग करी थी वो रिवेंज के लिए करी थी, मगर बाद में उनका जो है वो हृदय परिवर्तन हो जाता है। तो ये लाइन वो बोली जाती है कि रेयर एक्शन वर्चू में है, रिवेंज लेने में नहीं है। तो ये लाइन है टेम्पेस्ट की।
What is the subtitle of the play Twelfth Night? Twelfth Night जो कि बहुत ही एक, uh, happy go lucky type play है, बहुत ही ज़्यादा, uh, बहुत ही एक, uh, अच्छी सी कॉमेडी है शेक्सपियर की, जब क्रिसमस की फेस्टिविटीज़ के दौरान उन्होंने इस प्ले को लिखा था और ये है, uh, ट्वेल्थ नाइट और व्हाट यू विल। ये the line there is a special providence in the fall of a sparrow occurs in, ये हैमलेट की लाइंस हैं और हैमलेट ने ये लाइंस जो बोली हैं ये बाइबल का मैथ्यू का गॉस्पेल है, जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर हम कोई भी काम कर रहे हैं तो एक डिवाइन हैंड होता है जो हमें उस चीज़ पे जो है उस पे चलाता है। अगर कोई चीज़, ये सिर्फ कहने की बात है कि हम किसी चीज़ को टाल सकते हैं, जो होना है वो होके ही रहेगा, अभी नहीं होगा तो कुछ समय बाद होगा। तो हैमलेट ये कह रहे हैं कि जो कोर्स ऑफ एक्शन हुआ है, it was not my will, it was divine will. There is a special providence in the fall of a sparrow. जो होना है वो तो होके ही रहेगा। तो ये लाइंस किसकी हैं? हैमलेट की। बाइबल को इसमें, अ, जो कोट जो है वो किया गया है। Who said that Shakespeare in his comedies has only heroes and not, uh, has only heroines and no heroes? ये जॉन रस्किन ने सेसमे एंड लिलीज में कहा है। ये बात कही गई है जॉन रस्किन के द्वारा। Which of the following plays of Shakespeare has an epilogue? Epilogue और प्रोलॉग में अंतर ये होता है, प्रोलॉग होता है जब प्ले के शुरुआत में, प्रो मीन्स पहले, लोग मीन्स डायलॉग, और एपीलॉग होता है प्ले के अंत में। तो एपीलॉग हमें इसमें देखने को मिलता है टेम्पेस्ट में, जो बोला जाता है प्रॉस्पेरो के द्वारा। तो एपीलॉग है इसमें जिसमें टेम्पेस्ट में, अ, अ, प्रॉस्पेरो जो है वो कह रहे हैं कि if the audience clap I will go back to my island, I will go back to my country, अगर नहीं तो मैं जो है वो ये काम नहीं कर पाऊंगा। तो एपीलॉग है टेम्पेस्ट में। शेक्सपियर इज, शेक्सपियर जो है वो रेनेसांस प्ले राइट है, एलिजाबेथन प्ले राइट है। टू बी प्रिसाइज शेक्सपियर, अ, जो है वो एलिजाबेथन प्ले राइट है, तो इसमें हम कह सकते हैं renaissance playwright. Shakespeare was a great, Shakespeare क्या थे? शेक्सपियर की, अ, फॉर्मल एजुकेशन का ब-, कुछ पता नहीं चलता, बस इतना पता चलता है कि हाँ वो एक ग्रामर स्कूल में गए थे। That's why he knew little Latin and less Greek. ये बेन जॉनसन ने उनके बारे में कहा है। तो option D, knew little Latin and less Greek.
Which play of Shakespeare portrays the character of Malvolio? Malvolio की जो कैरेक्टर है ट्वेल्थ नाइट में, इस कैरेक्टर को बहुत ही ज़्यादा कंसीटेड कैरेक्टर के रूप में दिखाया गया है और ये कैरेक्टर कौन से प्ले में है? ट्वेल्थ नाइट में है। और इस प्ले, इस कैरेक्टर के माध्यम से शेक्सपियर ने प्यूरिटन्स का मजाक जो है वो उड़ाया है। That is twelfth night. ये हुए हमारे लिटरेचर के क्वेश्चन जो शेक्सपियर के थे। और अगर आपको लग रहा है कि मैं बीच में अड़ अड़ के जो है मैंने, अ, बात जो है वो क्वेश्चन आपको दिखाए नहीं, तो मैं माफ़ी चाहूँगी उस चीज़ के लिए। और अब मैं ग्रामर के क्वेश्चन शुरू कर रही हूँ। Which of the following sentences has a transitive verb? तो मैं आपको सबसे पहले बताऊं ट्रांजिटिव वर्ब का मतलब क्या होता है। ट्रांजिटिव वर्ब का मतलब होता है जब वर्ब अपना एक्शन ऑब्जेक्ट पर ट्रांसफर कर देता है। ठीक है जी, वर्ब अपना एक्शन ऑब्जेक्ट पे ट्रांसफर कर देता है। A dog runs very fast. A dog runs very fast. A dog runs how? How का जवाब दे रहा है जी, एक्शन ऑब्जेक्ट पे ट्रांसफर नहीं हो रहा, intransitive. No one can speak what? French like the natives. No one can speak what? Speak का एक्शन फ्रेंच पर ट्रांसफर हो गया, तो इसमें जो है वो हमारा ट्रांजिटिव वर्ब है। इसके नीचे वाले भी देख लेते हैं। He has been shouting for an hour. He has been shouting how long? ये भी एडवर्ब है, एडवर्बियल फ्रेज है। ऊपर वाला भी जो है एडवर्ब है, तो इसमें भी, अ, जो है ऑब्जेक्ट नहीं है और ऑब्जेक्ट पे ट्रांसफर नहीं हो रहा है। The boys jumped up and down. The boys jump where? Up and down. तो वेयर, हाउ लॉन्ग, हाउ का जो जवाब दें वो एडवर्ब्स या एडवर्बियल फ्रेजेस होते हैं, वो ऑब्जेक्ट नहीं होते। इसमें ऑब्जेक्ट एक ही है, वो है फ्रेंच, इसीलिए ट्रांजिटिव वर्ब बी पार्ट में है। The collective noun for constable is, constable के लिए जो कलेक्टिव नाउन होता है वो होता है बैच। इसमें स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, that is batch, batch of constables. Give the right suffix for the word just. Just जो वर्ड है उसमें हम आईसीई जोड़ देंगे तो वो बन जाएगा justice, that is an abstract noun. तो अगर हम एब्स्ट्रैक्ट नाउन बनाना है, क्योंकि an abstract noun is that noun which can not be seen, which can only be felt. तो जस्टिस न्याय, न्याय केवल महसूस होता है, तो ये आईसीई लगाते ही जस्ट जो है वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन बन जाएगा। The word abound has the noun. Abound verb, abound का जो भरा हुआ, और अबाउंड का नाउन फॉर्म होगा प्रचुरता, अबंडेंस, तो इसीलिए होगा that is abundance, प्रचुरता।
The adjective coward, पहली बात तो ये क्वेश्चन ही गलत है, ये एक बार पहले भी करवा चुकी हूं मैं, तो इसको मैं इसी को ठीक ही कराऊं पहले। ये क्वेश्चन मैं पहले भी करा चुकी हूँ, ये क्वेश्चन ही दे रखा था उसमें, मैंने एक्चुअली तब क्वेश्चन पे ध्यान नहीं दिया था। Coward is a noun, coward अपने आप में ही नाउन है। अब उस नाउन फॉर्म को अगर आपको इसमें कहा है कि भाई एडजेक्टिव ये है नहीं, ठीक है। अब कावर्डली जो होता है वो एडजेक्टिव होता है, कावर्डली मैनर जो होता है वो एडवर्ब होता है। कावर्ड तो अपने आप में ही नाउन है। अब इस नाउन को हमें एब्स्ट्रैक्ट नाउन में चेंज करना है, तो हमें इस नाउन को एब्स्ट्रैक्ट नाउन में चेंज करना है। तो कावर्ड का, कावर्ड जो है वो आपका नाउन हुआ, कॉमन नाउन हुआ, तो उसका एब्स्ट्रैक्ट नाउन हुआ कायरता, तो कायरता के लिए हो गया कावर्डिस। और ये जैसे मैंने आपको बताया, cowardly is an adjective, cowardice is an abstract noun and coward is a noun. अब ये क्वेश्चन ही गलत दे रखा है बोर्ड ने, तो मैं क्या करूं बताओ। इसमें he liked my suggestion, change into a complex sentence. Complex sentence वो होते हैं जिसमें एक प्रिंसिपल और एक सबॉर्डिनेट या एक से ज़्यादा सबॉर्डिनेट क्लॉजेज होती हैं और वो सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन से जुड़ी होती हैं। अब आप यहाँ देखिए, it was his suggestion, he liked what I suggested, he liked the suggestion which I gave him, he liked me and suggested. अब आप यहाँ देखिए, change into a complex sentence by using noun clause. यहाँ पर ये नाउन क्लॉज लिखा हुआ है, तो आपको यहाँ दो आपको कंजंक्शन वाले सेंटेंसेस दिखेंगे। He liked what I suggested, he liked the suggestion which I gave him. तो भाई अगर ऐसा है कि नाउन आता है और नाउन को बताता हुआ, नाउन को क्वालिफाई करता हुआ कोई क्लॉज होता है तो वो एडजेक्टिव क्लॉज होता है, और जो नाउन क्लॉज होता है वो व्हाट का जवाब देता है। He liked क्या, what I suggested. तो इसमें ये दोनों कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस हैं, मगर सी वाला एडजेक्टिव क्लॉज है और बी वाला नाउन क्लॉज है, तो इसीलिए इसका करेक्ट आंसर होगा he liked what I suggested. सिर्फ अगर ये होता कि change into a complex sentence, अब तो दोनों ठीक थे, लेकिन लिखा हुआ है by using a noun clause, तो नाउन क्लॉज है जो व्हाट का जवाब देता है, और व्हाट का जवाब देने वाला है B part. Being ill, he didn't appear for the examination. Change it into a compound. पहले ये देखते हैं ये सेंटेंस कौन सा है। Being ill, participle का यूज किया गया है। This is a simple sentence क्योंकि एक ही फाइनाइट वर्ब है। Helping verb plus verb is equal to one verb. He being ill not appear for the examination, वही सेम चीज है, पार्टिसिपल आ रहा है तो नहीं बनेगा। It was for the examination that he appeared ill, पता नहीं क्या उटपटांग से वो दे रखा है। He was ill and did not appear for the examination. देखिए कंपाउंड सेंटेंस अगर बनाना हो तो उसमें कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस लगाए जाते हैं, तो इसीलिए ये पूरा एक सेंटेंस प्रिंसिपल क्लॉज, ये कोऑर्डिनेट क्लॉज जोड़ा किससे, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से, इसीलिए सी वाला पार्ट।
And now the next one is the clown was being laughed at by them. तो इसका वॉइस चेंज करना है। अगर किसी सेंटेंस में प्रेपोजिशन लगा हुआ हो, अगर पैसिव वॉइस में, तो एक्टिव वॉइस में भी वो प्रेपोजिशन आएगा। तो देम का करेंगे, यहाँ से सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाएंगे, दे, the, they were laughing, उल्टा चलेंगे, लाफिंग के साथ एट जरूर लगाएंगे, at whom, the clown, they were laughing at the clown. तो यहाँ आंसर है they were laughing at the clown, तो बी पार्ट है इसका answer. Despite the merger, the process of recruiting insurance agents for our northeastern branches. है? ये क्या हो रहा है, मैं कुछ करती हूँ मैं के। Despite the merger, the airline has reported size, uh, sizable losses and is unable to pay their employees. अगर आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें तो इसमें लिखा हुआ है despite the merger, the airline, subject है हमारा एयरलाइन। अगर कोई सेंटेंस जो है वो, uh, प्रेपोजिशन प्लस ऑब्जेक्ट से स्टार्ट हो रहा है तो this is that is not the subject, वो एडवर्बल फ्रेज को आगे ले लिया गया, कॉमा लगा के उसे अलग किया जाना चाहिए, ठीक है। अब आप ये देखिए, the airline has reported sizable losses, तो एयरलाइन में जो है वो एक ही है, सिंगुलर है, तो पे देयर एम्प्लॉयज, तो एयरलाइन एक ही है, तो उसके साथ जो उसका पॉजेसिव एडजेक्टिव होगा वो होगा इट्स, क्योंकि एयरलाइंस नहीं है, एयरलाइन है, तो यहां आएगा its. We have recently began the process of recruiting insurance agents for our northeastern branches. Have के साथ, हैज और हैव के साथ V3 आती है और begin, began and begun, तो यहाँ आएगा begun, यहाँ begun आएगा। We have recently begun the process of uh, process of <clears throat> recruiting insurance agents for our northeastern branches. Many people believe that the nationalization of banks in the 1960s have protected India from the current financial crisis. आप ये देखिए, many people believe, बहुत से लोग विश्वास करते हैं जो नेशनलाइजेशन किया गया बैंक्स का, नेशनलाइजेशन इज द सब्जेक्ट, तो यहाँ पर हैव नहीं आएगा, हैज आएगा, क्योंकि सब्जेक्ट जो है वो सिंगुलर है, इसीलिए वर्ब भी सिंगुलर यूज किया जाएगा।
Those who are helpless deserve our sympathy. Simple sentence में एक ही फाइनाइट वर्ब होता है। यहाँ से देखिए, those are helpless and they deserve, ये कंपाउंड हो गया। दे आर हेल्पलेस फिर कंपाउंड हो गया। The helpless deserve our sympathy. आप यहाँ देखिए एक ही जो है वो फाइनाइट वर्ब है, दैट इज डिजर्व, तो इसलिए इसका आंसर है C. Speak the truth and you will never regret it, ये कंपाउंड है। हमें इसे अगर कॉम्प्लेक्स में लेना है तो कंडीशन वाला होगा। If you speak the truth you will never regret, कि you will never regret when, when if you speak the truth. तो ये कंडीशन वाला क्लॉज है, एडवर्ब क्लॉज ऑफ कंडीशन है, तो यहाँ पर आएगा if you speak truth, if you speak the truth you will never regret it, that's A. You must look into this matter, तो इसका सिंपल सा है, this matter must be looked into. By you लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते, तो that's B, this matter must be looked into by you. Darjeeling grows trees, sorry Darjeeling grows tea, चाय दार्जिलिंग में उगती है। Tea is grown by Darjeeling नहीं होगा। अगर ग्रो के साथ प्रेपोजिशन इन लगता है तो हम प्रेपोजिशन इन लगाएंगे, बाय नहीं। Darjeeling is not the doer, Darjeeling में चाय उगाई जाती है, तो tea grows in, tea is grown in Darjeeling, क्योंकि ये प्रेजेंट इंडेफिनेट है, is R M plus verb की थर्ड फॉर्म लगेगी, प्रेपोजिशन ग्रो के हिसाब से लगाया जाएगा, तो tea is grown in Darjeeling. That's all for today. कि आई होप कि ये सेशन आपको अच्छा लगे, और अच्छा लगे तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और कर ही दीजिएगा, क्या बात हो गई। ठीक है, चलिए मिलते हैं कल, बाय बाय।